हेलो दोस्तों वेलकम टो आर चैनल तो जैसे ही ये न्यूज आई है आज तक पे लगातार बच्चे इसको भेज भेज के पूछ रहे हैं कि भहिया क्या इस तरीके की बात हुए है तो सबसे पहले देख लेते हैं वीडियो जैसे कि ये बोल रहे हैं कि रेलवे में 2,40,000 पदो पर होगी भरती और केंद्रिय रेल मंत्री आश्मिनी वैश्णों ने राजय सभा में इस बात की जानकाई दी है आप देख सकते हो इस तरीके की न्यूज जो है वो बताई जा रही है न्यूज के अंदर भी और ये शूर है मतलब इसमें कोई दो राय नहीं है अगर आप अभी से तयारी शुरू करते हैं तो ये मान के चलिए इस साल के लास्ट तक आप अपना सलेबस निप्टाएंगे चार साले चार महीने के अंदर और इस साल के लास्ट में या फिर 24 के स्टाइटिंग में वेकेंसी आनी ही आनी है क्योंकि बहुत बड़ा इवेंट है आप लोगों को पता है और उसको ऐसे नहीं जाने दिया जाएगा ये सब लोग जानते हैं इसमें कोई भी दो राये नहीं है क्योंकि 2018 के बाद 2019 में किसी ने वेकेंसी नहीं मांगी थी गुरूप दी की लेकिन फिर भी गवर्मेंट ने वेकेंसी दी जबकि उनके पास वेकेंसी चोशाट हजार थ रहे है कोई भी दो राये नहीं है कि बेकेंसी आएंगी नहीं आएंगी निश्चित तोर से बेकेंसी आप लोग के लिए आने वाली हैं तो मैं आप लोगों से यहीं चाहूंगा कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो अभी हम लोग क्या है Target Classes आप लोग की स्टार्ट करने वाले हैं अगले कुछी दिनों में एक से दो दिन में तीन दिन में तो आप लोग अगर जॉइन होना चाहते हैं तो निश्चित तोर से आप जॉइन हो सकते हैं यहाँ पर बस आपको वेकंसी आएगी या नहीं तो ये आप लोग का कनफ्यूजन मना था कि वेकंसी होगी या नहीं होगी तो बो आली चीज़े अब आप लोग को पतार चल गई है कि निउस में भी आना शुरू हो गया है इसलिए वेकंसी तो आएगी ही आएगी और election year है तो भाईया इस चीज़ को नहीं मतलब इस चीज को आप किसी भी तरीके से मना नहीं कर सकते या यह मानी नहीं सकते कि वैकेंसी नहीं आएगी तो हमारा तो पूरा है कि वैकेंसी आनी आनी है बस आप लोगों को अब ध्यान रखना है कि आप लोगों को तैयारी करनी है या फिर वैकेंसी आने